छत्ता तोरे राज में धक धक धरती होए, जित जित घोड़ा मुख करे उत उत फतेह होए। दोस्तों, यह है भारत का बुंदेलखंड क्षेत्र। वर्तमान में दक्षिण उत्तर प्रदेश और उत्तर madhya pradesh में यह क्षेत्र स्थित है। यहाँ समय समय पर अनेक वीर वीरांगनाओं ने जन्म लिया, जिनका नाम भारतीय इतिहास में आज भी बड़े गर्व से लिया जाता है। रानी लक्ष्मीबाई, रानी दुर्गावती, झलकारी बाई, आल्हा उदल और महाराज छत्रसाल बुंदेला जैसे महान योद्धा इसी क्षेत्र से संबंधित है। आज हम जानेंगे बुंदेल केसरी महाराज छत्रसाल का गौरवशाली इतिहास। दोस्तों, बुंदेलखंड का नाम विंध्यलखंड से पड़ा। विंध्यलखंड विंध्य भूमि विंध्याचल पर्वतमाला के आंचलिक क्षेत्र को कहा जाता है, अर्थात विंध्याचल पर्वत के आसपास की समग्र भूमि, जो बाद में विंध्यलखंड और बुंदेलखंड कहलाई। बुंदेलखंड अनेक शासकों के अधीन रहा। पौराणिक काल में इसे चेदी जनपद कहा जाता था। 10 नदियों वाला प्रदेश होने के कारण इसे दशार्ण भी कहा जाता है। चंदेली शासन के समय इसे जुझोती नाम से जाना जाने लगा, किंतु गहरवा शासक हेमकरण ने जब माता विंध्यवासिनी देवी की आराधना की और देवी को 5 नरबलि दी तो इसे पंचम सिंह नाम से जाना जाने लगा। बाद में देवी की भक्ति में लीन होकर उसने अपने नाम के बाद विंध्येला जोड़ दिया। कालांतर में यही नाम बुंदेला में परिवर्तित हो गया। जिस क्षेत्र में पंचम सिंह ने अपने राज्य का विस्तार किया, उसी क्षेत्र को बुंदेलखंड कहा जाने लगा। दोस्तों, इसी में 1288 में सोहनपाल बुंदेला हुई। उन्होंने खंगार वंश के राजाओं को परास्त कर बुंदेलखंड की नींव रखी। सोहनपाल के वंशजों ने दतिया ओरछा चंदेरी राज्य को बसाया। ओरछा राज्य को रुद्र प्रताप सिंह ने बसाया। इसी वंश में राजा चंपत राय का जन्म हुआ। उस समय चंपत राय के बड़े भाई जुझार सिंह ओरछा के राजा थे और चंपत राय सेनापति। मुगल बादशाह शाहजहां था। उसने अपने पुत्र औरंगजेब को ओरछा पर हमला करने भेजा। ओरछा और झांसी के बीच बुंदेलों और मुगलों के मध्य भीषण युद्ध हुआ, जिसमें मुगलों की जीत हो जाती है। यह घटना 1639 की है। उसके बाद चंपत राय कुछ समय के लिए मुगल सेवा में गए, परंतु 1661 में उन्होंने फिर से मुगलों के खिलाफ विद्रोह किया। हालांकि औरंगजेब ने इस विद्रोह को सख्ती से कुचला। चंपत राय ने बड़ी बहादुरी से मुगलों का सामना किया। अनेक बार औरंगजेब की सेना को धूल चटाई। अंत में अपने ही मित्र गद्दारों के कारण चंपत राय दुश्मनों से घिर जाते हैं। स्वाभिमानी महाराज चंपत राय और उनकी पत्नी लाल कुंवर ने आत्मघात किया। दोस्तों, यही चंपत राय महाराज छत्रसाल के पिता थे और माता रानी लाल कुंवर जी, जो एक ऐसी वीरांगना थी, नन्हे छत्रसाल को पीठ में बांधकर युद्ध करती थी। मुगलों के साथ बुंदेलों के जीवन मरण के इस संघर्ष के समय 1649 में ही महाराज छत्रसाल का जन्म हुआ। विंध्य वनों की मोर पहाड़ी में महाराज का जन्म हुआ। इनका बचपन प्रकृति की गोद में ही बीता। बुंदेलखंड के जंगलों में ही महाराज छत्रसाल का बचपन बीता। जब महाराज छत्रसाल 5 वर्ष के थे तो उनके माता पिता ने उन्हें उनके मामा साहेब सिंह के यहाँ भेज दिया। दोस्तों, जब महाराज छत्रसाल के पिता चंपत राय और उनकी माता लाल कुंवर की मृत्यु हुई तो उस समय महाराज छत्रसाल 12 वर्ष के थे। दोस्तों, 12-13 वर्ष के बालक के मनोदशा की कल्पना आप कर सकते हैं, परंतु उनके पास महान वीर बुंदेला वंश का शौर्य था, संस्कार और एक बहादुर मां का अदम्य साहस और माता विंध्यवासिनी का आशीर्वाद। इसी कारण यह बालक टूटा नहीं और ना आत्महत्या की, बल्कि एक नया रास्ता निकाला। यहाँ से शुरू होती है महाराज छत्रसाल के संघर्ष की एक ऐसी दास्तान जिसे सुन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। महाराज छत्रसाल के अपने पराये सब ने उनका साथ छोड़ दिया। एक समय वह बिल्कुल अकेले हो गए थे। यहाँ तक कि मुगलों के डर के मारे उनकी बड़ी बहन ने भी उनका साथ नहीं दिया था, परंतु उन्होंने फिर से सेना का संगठन किया। शुरुआत में महाराज छत्रसाल के पास केवल 5 घुड़सवार और 25 पैदल सैनिक थे। धीरे धीरे उन्होंने विशाल सेना का संगठन किया और मध्य भारत के एक बड़े भूभाग पर अधिकार किया। मुगलों की सेना को अनेक बार पराजित किया। इस महान गाथा का वर्णन हम महाराज छत्रसाल की अगली वीडियो भाग 2 या अंतिम भाग में करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।